Hello dear students, welcome to GDC. तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं फार्मासिस्ट की पोस्ट से रिलेटेड। जी हाँ, एनएचएम यूपी के द्वारा pharmacist 445 total number of post आपकी आ चुकी हैं, जिसके लिए आप तैयार हो जाइए, आज ही से फॉर्म भरना स्टार्ट कर दीजिए। जी हाँ, तो एनएचएम यूपी के द्वारा फार्मासिस्ट की पोस्ट आपकी आ चुकी हैं। किस किस पोस्ट से रिलेटेड आपकी जनरली पोस्ट निकली है उसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आपकी 17,000 से ज्यादा आपकी आ चुकी हैं। चलिए तो देख लेते हैं, ये आपका जो जॉब है, जो वैकेंसी है, ये कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है आपका, जिसमें आपके एएनएम से रिलेटेड, स्टाफ नर्स से रिलेटेड, लैब टेक्नीशियन से रिलेटेड और फार्मासिस्ट से रिलेटेड आपकी पोस्ट निकली है, जिसमें टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की अगर मैं बात करूं तो 70,000 से भी प्लस आपकी पोस्ट है। जी हां, जिसमें आप फार्मासिस्ट की अगर हम बात करें तो 445 टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है। तो आज ही से आप इस पोस्ट के लिए तैयार हो जाइए। बात कर लेते हैं पे स्केल की, तो यहां पर डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम के अकॉर्डिंग डिफरेंट डिफरेंट आपका पोस्ट है। फार्मासिस्ट की अगर मैं बात करूं तो एनयूएचएम के अकॉर्डिंग आपका जो पे स्केल रहेगा वो 19,101 रहेगा। मिनिमम अगर पे स्केल की मैं बात करूं तो वो है आपका 13,500 के समथिंग। उसके साथ साथ कब ये आपका वैकेंसी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो इसका जो वैकेंसी टाइम है जनरली जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का जो डेट है वो आपका आ चुका है। तो आज से ही आप क्या कर सकते हैं, इसमें आप अपना वैकेंसी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसमें जो डेट है आपका जनरली वो लास्ट डेट की अगर मैं बात करूं तो 12 तारीख दिसंबर में आपका जो 12 तारीख है उस वो आपकी लास्ट डेट है इस फॉर्म को फिल करने की। तो आज ही से आपने फॉर्म को फिल कर दीजिए। और आगे डिस्कस कर लेते हैं एग्जाम की अगर मैं बात करूं तो यहां पर सीबीटी एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, जो कि आपका जनरली कंप्यूटर बेस्ड रहेगा, फुली कंप्यूटर बेस्ड रहेगा, जिसमें मिनिमम आपका जो उस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए जो परसेंट रहेगा तो वो आपका जनरल के लिए 33% रहेगा, मार्क्स आपके लिए ओबीसी के लिए 30% रहेगा, और जो आपके एससी और एसटी कैटेगरी के लिए है उनके लिए 24% मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या रहेंगे, मार्क्स रहेंगे। उसके बाद नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि आपका जो क्वालिफिकेशन एरिया है, क्वालिफिकेशंस की अगर मैं बात करूं तो यहां पर फार्मासिस्ट के लिए डिप्लोमा और डिग्री दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी चीज, यहां पर फ्रेशर्स को भी प्रायोरिटी दी जा रही है, यानी कि एक्सपीरियंस की यहां पर कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। और हाँ, यहां पर जो ये पोस्ट निकली है फार्मासिस्ट की, इसके लिए कोई भी अप्लाई कर सकता है, यूपी कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं और आपके किसी भी अदर स्टेट्स के स्टूडेंट्स इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
एज लिमिट की अगर मैं बात करूं तो मिनिमम जो एज लिमिट है वो 18 है और मैक्सिमम कितना है आपका 14 है। तो 40 और 18 यानी कि मिनिमम कितना है 18 और मैक्सिमम जो एज है आपका 40 है। इनके बीच में जो भी कैंडिडेट्स हैं वो आपके इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। 18 से कम के ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं और आपके 40 से ऊपर के जो लोग हैं वो इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ अगर डिस्ट्रिक्ट की मैं बात करूं तो total number of district 52 districts में आपके क्या निकली हैं, ये पोस्ट निकली हैं। देख लेते हैं किन किन डिस्ट्रिक्ट्स में आपकी जनरली ये पोस्ट निकली है। तो बहुत बड़ा पीडीएफ है यहाँ पर, सबसे पहले देख लेते हैं। तो डिस्ट्रिक्ट की अगर मैं बात करूं, आगरा में, अलीगढ़ में, बरेली में, इटावा में और आपका फतेहपुर में, गाजियाबाद में, गाजीपुर में, गोंडा में, गोरखपुर में, डिफरेंट डिफरेंट आपके कहां पर निकली हैं ये पोस्टें निकली हैं। तो अभी से तैयार हो जाइए इन पोस्ट के लिए। और अगर आप अपनी प्रिपरेशन को इजी बनाना चाहते हैं तो आज ही GDC क्लासेस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और वहां पर बहुत सारे कोर्सेज दिए हुए हैं जिन कोर्सेज को आप परचेज करके अपनी प्रिपरेशन को बहुत ही ईजी बना सकते हैं। तो अगर GDC है तो मुमकिन है। चलिए देख लेते हैं आपके इसके लिए एप्लीकेशन को कैसे अप्लाई करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहां पर टाइप करना है क्या, NHM UP। जैसे आप NHM UP type करेंगे यहाँ पर इस तरीके का कुछ क्या हो जाएगा, क्रोम का आपका टैब ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको अपडेट में क्लिक करना है और अपडेट में यहाँ पर इसको स्क्रॉल ऑन करके आपको अप करके स्क्रॉल अप करके यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन पे फिल करना है। ऑनलाइन एप्लीकेशन पे क्लिक करके इसको स्क्रॉल करके यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और आज ही से अपना फॉर्म फिल कर दीजिए ताकि आप अपनी प्रिपरेशन को और बेटर बना पाएं। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट किसी और जॉब के साथ। Thank you so much.